है यह दोस्तो हमारे पास छीब कमपास और इसका अज कलाज कड़ेंगे हम लोग यह उपर की फिटिंग कोल रहा है उपर की फिटिंग कोल ने स्टार्ट हो चुका है और इस्टेरिंग अंदर से खोल लेंगे और पर कि लगवक फिटिंग खुल गई है सारा फिटिंग खुल गया कलच के पाइं तो इसलेटर को पाइं भगराट आधिये हैं रांडिंग के बोल्ट खुल गया है और ये उपर से बस मांटिंग रहा गया है कि यह मांटिंग का फिटिंग अभी सबसे लास्ट में खोलेंगे उपर वाला मांट जो है कि कि सारा फिटिंग खोलने के बाद में यह बस खोल के उपर करेंगे गाड़ी अब निच्चे का फिटिंग खुल गया हमने फुरा सफ्रेम उतार लिया है एक्सल बगरा लगया निच्चे आगया पूरा गेर रोलिस में निकालेंगे और यह हमने जैक का सपोर्ट लिया हुआ एक यह हैड्रोलिक जैक है जिसको हम इंजन को सपोर्ट दे रखा है यह गेर बोक्स उतर गया निच्चे दोस्त हम इसमें कलच प्लेट देख इसका डेप वह था वीक बाकि अप्रशल प्लेट सही था फिर भी हम कर बूरल सट ना है डालेंगे इसमें है की है यह को कि ए अग्षाल आगे-इछ फ्रनलिया सइड में ताकि दिक्कत ना करें पूरा नहीं खोलें इसको एक्सेल को साइड में बान दिया हैं अ और यह क्लेश प्लेट नहीं आगे-ट्र प्रेदें दोनों सेट डालेंगे पुराने पाट नो चेक कर लेंगे सेटली यूपर मैच कर लेंगे साइज का ओके को चेट ने लगा दिया है क्लेशेट और फिटिंग और ही अभी याईरंडी में अब कर रहे हैं यह सेल्फ का बोलटेस में तुरह दिक्कत करता है वहां पर हाथ चलने के जगे नहीं है टाइट करने के लिए कि ऊपर की फिटिंग हो रही है नीचे गपलीट हो गया है फिटिंग ओपर का भी लगवग हो गया है बस यह माद नीचे का देख सकते हैं पूरा फिटिंग हो गया है ओके कि इस से भी देख सकते हैं एक्सल वगर लगा दिये रेक वगरा फिट कर दिया हमने दुवारा अब देख सकते हैं इसमें पूरा टैर वगरा फिट कर दिया है उपर से फिटिंग कंप्लीट हो गया है आप देख सकते हैं पूरा भैट्योगरा लगा कर रेड़ी है ब्लेडिंग वगरा कर लिया है इसका ऊपर से फिटिंग कंप्लीट है अब दर से रेक फिट कर देंगे ड़न्ड वगराश लिए गांड़ी शरा हमारी रेड़ी है विल्कुल उक्लाच हो गया है चलने के लिए रेड़ी है ये ये दक्षु चल पड़ी ट्रैल के लिए फैनल ट्रैकल के जारिया है ये रोट्ट जारी है गाड़ी